दोस्तों कुम-कुम बागे के आने वाले एपिसोड में जहां मुनिसा इस समय वार्निंग देती हुई नजर आएगी आरवी को आरवी से बोलती हुए नजर आएगी कि अगर आरवी तुमने मेरे से साधी नहीं की तो देख लेना मैं तुमारे साथ में क्या करती हूँ क्योंकि तुम्हें खुस तो मैं भी नहीं रहने दूँगी तुम्हें एकर ये लग रहा कि तुम पूर्वी के साथ में खुस रहे हो पाओगे तुम्हें तुम्हें देख लूँगी आप लोग जानते ही है कि इस समय मुने सा हर तरीका की कोशिस कर रहे हैं ये पूर भी और आरवी को अलग करने के लिए और अपना टांका बिढ़ाने के लिए लेकिन दोस्तों कहते हैं होता वही है कहानी के अंदर जो खुदाय मंजूर होता है और इस समय एक नहीं बलकि समय एक और भी नया टूस्ट आप लोगों के बीच में देखने को मलतावा नजर आएगा क्योंकि साथी दोस्तों आप लोग जानते ही हैं कि जल्दी ही एक बार फिर कहानी का सबसे बहतरी टूस्ट आप लोगों के बीच में ये भी देखने को मिलेगा कि हैं पर साप साप एक चीज और भी बोलती हुई नजराने वाली है मुनीसा पूरवी से कि पूरवी टैंस न लोग मैं तुमें भी जल्दी ही ऐसे बाहर कर दूँगी आरवी की लाइफ से और उसके परिवार की लाइफ से कि तुम सोच भी नहीं सकते क्योंकि दोस्तों साप साप दमकी देने का रिजन आप लोग जानते ही हैं क्योंकि दमकी एक नहीं बलकि वो अलगी लेबल की देखने को मिलती भी नजर आ रही है साथ ही आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि जल्दी ही एक बार फिट से कहानी का बेहतरी टूष्ट एक बार फिट दस्तक देगा दोस्तों कहते हैं हर एक कहानी के पीछे बेयत बड़ी सच्चाई होती है और सच चुप नहीं सकती किसी के चुपाने से क्योंकि यहां पर साब साब पता है पूर भी को भी कि लाकोसिस करेगी मुनिसा एक दूसरे से जुदा करवाने के लिए आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि जल्दी ही एक और भी कहानी का दल्चास्टूस्ट देखने को मिलेगा दोस्तों मेरा नाम है प्रोहित नागर चैनल को सब्सक्राइब करने एक बाद में वीडियो को लाइक करें और कॉमेंट करके आप लोग मेरे को जरूर बताएगा